मुख्यमंत्री श्री चोहान ने पीपल नीम और हर सिंगार के पौधे लगाए अपने जन्म दिवस पर पतनी श्रीमती दिव्य जैन के साथ पौधर ओपन किया मुख्यमंत्री श्री चोहान ने कैलास जोशी को जैनती पर नवन किया अजमेर सरीफ में रास्ट और हिंदू विरोधी तत्वों के खिलाफ कड़ी का रिवाई हो देवी देवताओं का अपमान बरदास्त नहीं विहीप के अंतरास्ट्री संयुक्त महासचीव डौक्टर सुरेंद्र जैन ने गुरुवार को एक वीडियो बयान जारी कर कहा कि हिंदू समुदाय के पैसों के बल पर चल रहे अजमेर सरीफ की चिस्ती लगातार हिंदू विरोधी काम कर रहे हैं मेहुल चोक्सी के खिलाफ सीबी आई ने दर्ज किया एक और केस 55.27 करोड रुपे की अकित धोकधड़ी का मामला भारत के भगोडे कारोबारी मेहुल चोक्सी के खिलाफ एक और मामला दर्ज किया गया है CBI ने भगोडे मेहुल चोक्सी और अन्ने के खिलाफ गुरुवार को मामला दर्ज किया वर्चुल सिखर समेलन में PM मोदी बोले कॉपरेटिव फ्रेमवर्क व्यवहारिक सहयों का एक अच्छा मॉडल PM मोदी ने कहा कि मुझे पूरा विश्वास है कि I2-U2 से हम बैस्विक इस्तर पर उर्जा सुरक्षा, खादी सुरक्षा और आर्थिक विकास के लिए महत्वपोन योगदान करेंगे असम पुलिस के लिए विश्व इस्तरे कमांडो तयार करेगी CRPF ट्रेनिंग पर खर्चोंगे 30 लाख रुपे सूत्रों का कहना है कि आने वाले समय में उत्तर पूर्व के कई दूसरे राज्यों में भी ऐसी ही बटालियन खड़ी की जा सकती है इसका मकसद उत्तर पूर्व के राज्यों में सेना व अर्थक सैनिक बलों की तैनाती कम करना है इस्तानी युवाओं को कमांडो की ट्रेनिंग दे कर उन्हें उग्रवात प्रभावी छेत्रों में उतारा जाए ब्रिटेन के विशेजबल ने अफगानिस्तान में किये घोर युध अपराद गोदबाया राजपक्छे को लेकर सिंगापूर का बयान वे हमारे यहां नीजी दोरे पर आये न उन्होंने सरन मांगी न हमने दी इतनी बड़ी आबादी का बोज कैसे उठा सकेगा पाकिस्तान जनसंख्या बढ़ने की रफ्तार वैस्विक दर से ज्यादा वित्ती घोटाले ने खोल दी चीन में विनियमेक और निगरानी की पूल हजारों लोग बने शिकार सामने आये ब्योरों के मताबिक चारों बैंकों ने थर्ड पार्टी एजनसी के जरिये लोगों से संपर्क किया ऐसी डेली अपडेट के लिए देखते रहें